श्री गौरी गणेशाम्बिकाभ्यां नमः। श्री हनुमतये नमः। श्री हनुमत देवताभ्यो नमः। कार्तिक मास का यह पावन मास, पुनीत मास, उत्तम मास और श्रेष्ठ मास। गंगा जी का पावन तट हो, गंगा जी का पावन दृश्य हो, गंगा जी की किनारा किसी को मिल जाए और दीपावली, दीपोत्सव, दीपों का उत्सव का त्यौहार आपको मिल जाए तो इससे बड़ा लाभ आपको जीवन में और कोई प्राप्त नहीं हो सकता, इससे बड़ा कोई और पुण्य कार्य नहीं हो सकता है। पूरी भारतीय परंपराओं के लिए दीपावली एक उत्सव का त्यौहार है। सनातन परंपरा में दीपावली धर्मोत्सव है। दीपावली पूजन और उत्सव का कार्य है। सनातन परंपराओं को समझने का, जानने का, मानने का, पहचानने का पर्व है। दीपावली एक मिलन का त्यौहार है। आप जानते हैं कि दीपावली में सभी स्वच्छ वस्त्र पहनते हैं, या नूतन वस्त्र हो या स्वच्छ पवित्र वस्त्र हो, उसको धारण करते हैं। आपसी प्रेम, आपसी संबंध रखने के लिए हर बड़े के घर में हम जा कर के हम कुछ दीपावली भेंट करते हैं और हम उन्हें दीपावली की बधाई देते हैं, दीपावली की शुभकामना देते हैं, उनका वंदन करते हैं, उनको प्रणाम करते हैं। तो दीपावली मिलन का त्यौहार है, दीपावली संबंध का त्यौहार है और दीपावली आशीष का त्यौहार है, दीपावली पूजन का त्यौहार है। दीपावली की कड़ी में दीपावली, छोटी दीपावली और बड़ी दिवाली। छोटी दिवाली के दिन नरक चतुर्दशी, इस बार 3 नवंबर 2021 को छोटी दिवाली है, जिसे संस्कृत में एक वाक्य में उसे नरक चतुर्दशी भी कहते हैं। और नरक चतुर्दशी के दिन हनुमान जयंती का भव्य उत्सव मनाया जाता है। उत्तर भारत में, दक्षिण भारत में, महाराष्ट्र में और दक्षिण भारत में बहुत सारे राज्यों में हनुमान जयंती चैत्र मास में मनाया जाता है, मार्च और अप्रैल के मध्य। लेकिन उत्तर भारत में हनुमान जी, क्योंकि भारत में तीन हनुमान जी की प्रतिमा अत्यंत प्रसिद्ध प्रतिष्ठित स्वयंभू प्रतिमा मानी जाती है। सबसे पहले अयोध्या जी, श्री राम जन्मभूमि अयोध्या, पावन धाम अयोध्या, सात पुरियों में से पहली पुरी मोक्षपुरी अयोध्या में हनुमान जी लेटे लेट, लेटे नहीं बैठे हैं। हनुमान जी की बाल मूर्ति है, हनुमान जी बाल बालक रूप में वहाँ बैठे हैं। अयोध्या में बैठे, तीर्थराज प्रयाग में लेटे और नैमिषारण्य में खड़े। तीन प्रतिमा भारत में स्वयंभू काल, स्वयंभू प्रतिमा है, रामकालीन प्रतिमा है।
इन तीन जगहों पर जब हनुमान जयंती मनाया जाए उसी दिन राष्ट्र में हनुमान जयंती है। मैं एक बात बताना चाहूँगा बिना विवाद कि जो मार्च की हनुमान जयंती है वो हनुमान जयंती नहीं, महावीर जयंती है। वो हनुमान जयंती नहीं है, आप उसे हनुमान जयंती न माने। शास्त्र परंपरा के अनुसार हनुमान जी महाराज का जन्म कार्तिक कृष्ण पक्ष नरक चतुर्दशी, चतुर्दशी के दिन रात्रि 12 बजे हनुमान जी का जन्म हुआ है। और उस दिन क्योंकि हनुमान जी का मैं परम उपासक हूँ, साधु संत के तुम रखवारे, असुर निकंदन राम दुलारे। हनुमान जी की प्रतिमा हमारे पास लगभग साढ़े पाँच सौ साल प्राचीन प्रतिमा हमारे पास है और हम लगभग 2000 से नहीं, लगभग 91, इक्यानवे से हनुमान जी की सेवा हम कर रहे हैं। इक्यानवे में हनुमान जी की प्रतिमा हमें प्राप्त हुई किसी महापुरुष के द्वारा। वो 500 साल वर्ष प्राचीन प्रतिमा है, 500 साल पुरानी प्रतिमा है। हनुमान जयंती के दिन ही हम हनुमान जी को बाहर निकालते हैं और उन्हें कोई स्पर्श नहीं करता है। अभी तक उन्हें कोई स्त्री या किसी ऐसे व्यक्ति ने स्पर्श नहीं किया है जो स्पर्श के योग्य नहीं होते हैं। स्त्री की बात इसलिए आती है कि हनुमान जी ब्रह्मचारी हैं। हनुमान जी को महिलाओं से दूर रखा जाता है या महिलाएं हनुमान जी से दूर रहती हैं, एक मान्यता है। तो नरक चतुर्दशी के दिन रात्रि 12 बजे हनुमान जयंती है, छोटी दिवाली है। उस दिन महालक्ष्मी का संक्षिप्त पूजन होता है और माँ अन्नपूर्णा का पूजन होता है। तो हनुमान जी का जन्म रात्रि 12 बजे कराई जाती है। हनुमान जी का जन्म रात्रि 12 बजे हनुमान जी का जन्म कराया जाता है और हनुमान जी का जन्म बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। आप देखे होंगे, सुने होंगे या इस बार आप देखेंगे कि अयोध्या में, नैमिषारण्य में और तीर्थराज प्रयाग में हनुमान जी का जन्म किस प्रकार से धूमधाम मनाया जाता है, या फिर siddhpeeth दक्षिण काली मंदिर, chandighat, नीलधारा गंगा तट, हरिद्वार, उत्तराखंड, हनुमान जी का जन्म कितने धूमधाम से मनाया जाता है, जहाँ खुद रसोई तैयार किए जाते हैं, हनुमान जी के लड्डू खुद बनाई जाती है आश्रम में और वो लड्डू हनुमान जी को रात में 12 बजे भोग लगाया जाता है। मैं पूरी भारतीय संस्कृति को मानने वाले जितने हमारे सनातनी हैं, मैं उन्हें हनुमान जयंती और छोटी दिवाली की ढेर सारी शुभकामना, बहुत सारा बधाई, बहुत सारा मंगल आशीष हनुमान जी की ओर से।
माँ लक्ष्मी की ओर से, भगवान नारायण की ओर से हम हम आपको प्रदान करना चाहेंगे और हम चाहेंगे कि आप सभी हनुमान जी की उपासना में लीन रहें, हनुमान जी की उपासना करें। हनुमान जी का उस दिन प्राकट्य हुआ, हनुमान जी का उस दिन जन्म हुआ और हनुमान जी हमारे भारतीय संस्कृति की रक्षा के लिए, सनातन परंपराओं की रक्षा के लिए, राम जी की सेवा के लिए हनुमान जी का प्राकट्य हुआ। हनुमान जी शंकर स्वयं केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगबंदन। हनुमान जी स्वयं भगवान शिव हैं और साधु संतों के परम रक्षक हैं। तो इसलिए हनुमान जी की सेवा आप नरक चतुर्दशी 3 नवंबर 2021 बहुत महत्वपूर्ण दिन है इस बार, और बहुत वर्षों बाद ऐसी शुभ बेला, शुभ घड़ी, शुभ तिथि, शुभ बार, शुभ नक्षत्र उस दिन आ, आया है जिस दिन आप हनुमान जी को पा सकते हैं, हनुमान जी का पूजन कर सकते हैं और हनुमान जी की उपासना करके आप परम अभय वरदान हनुमान जी की ओर से आप प्राप्त कर सकते हैं। तो मैं पुनः मंगल कामना और बधाई देना चाहूँगा। मैं बहुत सारा मंगल आशीष हनुमान जी की ओर से आपको देना चाहूँगा कि हम सभी हनुमान जी की उपासना करें और अपने जीवन को स्वस्थ, सुंदर और मंगलमय करें। जय श्री कृष्ण, जय गंगा मैया, श्री हनुमान जी महाराज की जय।